आपका कोशन है प्रूब दैट दे रेशियो आफ एरियास आफ तो सिंगर ट्रैंगर इस इक्वल टू दे स्क्वेर आफ रेशियो आफ देर कर्रस्पोंडिंग मीडियन ठीक है तो सबसे पहले तो इसने बताया कि हमारे पास में दो ट्रैंगल्स कौन कौन से ट्रैंगल्स है वो हम यहाँ पर ड्रॉब कर देते है सपोस यह एक ट्रैंगल है हमारा A B and C ठीक है और इसने इसमें और भी एक चीज बोला है रेशियो आफ दा कर्रस्पोंडिंग मीडियन्स मीडियन्स का है तो हम क्या करते है एक मीडियन्स ड्रॉब करते है यहा तक यहां से लेकर यहा तक यह एक मीडियन्स है सपोस M is the मीडियन M is the मीडियन्स ठीक है अब हम क्या करेंगे दूसरा एक triangle लेंगे यहाँ पर ठीक है ले लिया हमने एक triangle दूसरा और इसको name कर देते हैं यहाँ पर P Q and R ठीक है और इसका एक medium ले ले लेते हैं यहाँ तक ठीक है यह हमारा medium क्या हो गया P S is the medium ठीक है अब इसमें इसने क्या कहा और हम क्या कर रहे हैं जस्त एक बार देखते हैं अब क्या है हमारा इसने कहा the ratio of areas of two similar triangles इसने पहले बता दिया कि यह दोनों triangles हमारे similar हैं तो given में हमारा क्या आगया कि both triangles are similar ठीक है given में हमारा क्या आगया triangle A B C is similar to triangle P Q and R ठीक है if they are similar तो अगर यह दोनों similar हैं तो इसकी conditions क्या होंगी हमारी तो सबसे पहले तो अगर similar हैं तो क्या होगा हमारे इनके ratios of their corresponding sides are equal है ना तो हम इसमें दिख लेते हैं कि क्या लिखेंगे कि A B by P Q is equal to A C by P R is equal to B C by Q R first statement ठीक है दूसरा statement इसमें क्या रहेगा हमारा angle A is equal to angle P comma angle B is equal to angle Q comma angle C is equal to angle R यह हमारा second statement अना होगा नहीं है अगर यह similar है तो first and second statement fulfill होंगे इसमें ठीक है अब इनके areas कर ratio क्या होगा आपका तो वही चीज हम यहां पर लिखते हैं third area of triangle A B C by area of triangle P Q and R that is equal to क्या होगा हमारा A C whole square by P R whole square that is equal to A B whole square by P Q whole square that is equal to B C whole square by Q R whole square यह होगा corresponding angles square of the corresponding angles होगे अगर इसका area निकाल रहे हैं ठीक है यह corresponding sides हैं यह हमारा क्या होगया उसके square होगे ठीक है यह हमारा third statement होगया अब इसने और क्या बोला है कि it's a median am is the am median है तो यह क्या कर रहा है दो parts में divide कर रहा है तो वही चीज हम यहां पर लिखते हैं क्या लिखते हैं कि if it is median के हिसाब से क्या हो जाएगा अब हमारा हो जाएगा bm is equal to mc और bc is equal to 2bm हो जाएगा bc is equal to 2bm इसके अंदर हो गया इसके अंदर क्या होगा qs is equal to sr and qr is equal to 2qs qr is equal to 2qs ठीक है तो यह एक हो गया यह हमारा fourth statement ठीक है अब हम क्या करेंगे क्या करेंगे fourth statement को first statement में डालेंगे put four in one four in one ठीक है और कहां पर डालेंगे एक तो यह हो गया और दूसरा हमारा bc जाने की यह दोनों में तो हमारा क्या आजाएगा हमारा आजाएगा a b by pq is equal to bc की जगर पर हम लेखेंगे two bm by two qs two and two get cancels तो हमारा यह आगया fifth statement ठीक है और क्या है यहां पर by second statement हमारा पहले दे रखा है b is equal to q तो क्या हो गया हमारा b is equal to q पहले से दे रखा है अब आपको क्या करना है क्या करना है यह एक statement आ गया fifth यह statement two तो अब आपका आ गया by by angle b is equal to angle q ठीक है यह first statement के हिसाब से तो यह दोनों को अगर आप देखोगे तो आपका क्या आ जाएगा s a s similarity criterion के हिसाब से आपका क्या हो जाएगा आपका हो जाएगा triangle triangle a b m is similar to यह वाला triangle and यह वाला triangle is similar to triangle p q s ठीक है यह हो गया अब इनकी areas क्या निकलेंगे ratio areas of triangle a b m by area of triangle p q s p q s is equal to kya निकलेगा a b a b a b whole square by p q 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 whole square by P s whole square ठीक है ठीक है तो यह हमारा statement क्या हो जाएगा पाई यहाँ हो गया था यह statement हमारा हो गया 6 ठीक है 6 statement हो गया आप ध्यान से देखोगे 6 statement में क्या है आपका यह काँ गया ठीक है और यह ठीक है तो इसने क्या कहा A B square by P Q square is equal to A M square by P A square और हमारे थर्ड statement में क्या है A B square by P Q square है ना that is the area of A B C and A तो अब इसको और इसको जस्ट ध्यान देना है तो हमारा क्या आएगा बाइ 6 and 3 we get we get क्या आजाएगा हमारा हमको जो प्रूब करना है क्या प्रूब करना है this area of triangle A B C by area of triangle P Q R is equal to A M square by P S square we get क्या मिला हम को area of triangle A B C by area of triangle P Q R is equal to the squares the ratio of squares of their medians that means A M square by P M S square । । ठीक है है एड्स प्रूब